बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। My simple flavours cooking channel में आप सबको खुशामदीद। आज जो रेसिपी हम आपसे SHARE करने जा रहे हैं वो तकरीबन हर घर में बनती है। जी हाँ, आज हम आपको बनाना सिखाएंगे हरी मिर्च का achar। तो इस achar को बनाने के लिए जो हमने चीज़ें ले ली हैं वो हैं हरी मिर्चें एक किलो के करीब, और इनको मैंने अच्छे से धोकर सुखा लिया था। यहाँ पर मैंने नमक लिया है जो कि ये भी तकरीबन एक किलो के करीब ही है, और थोड़ी सी हल्दी ली है जिसमें से सिर्फ तीन टीस्पून हम शामिल करेंगे। यहाँ पर मैं आपको काट कर दिखाऊंगी मिर्चें कि कैसी काटी जाएंगी। इस तरह से हमने काट लेनी है। छुरी की मदद से हम सारी मिर्चों को एक एक करके काट लेंगे और इनको फिर ड्राई होने के लिए रख देंगे। इसी तरह हमने सारी मिर्चों को काट लेना है। ये आप देख सकते हैं जैसे मैं काट रही हूँ, इसी तरह आपने भी काटनी है। बहुत ही आसान तरीका है काटने का, लेकिन मैं बस एक दफ़ा दिखा रही हूँ कि इनको इस तरह से काटा जाएगा। ये जो मिर्च है ये रेगुलर मिर्च से थोड़ी मोटी है, तो मैं इसको दरमियान में से पहले काटूंगी और फिर एक और कट लगा लूँगी ताकि जब हम मसाला भरें तो इसमें मसाला सही से आ जाए। और अब बोल में जो एक किलो के करीब नमक लिया था वो शामिल कर देंगे, और इसको शामिल करने के बाद जो थोड़ी सी हल्दी ली थी हमने वो भी इसके बीच शामिल कर देंगे और इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हमने एक बड़ा प्लास्टिक कंटेनर ले लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह का है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी कि जितनी भी मिर्चें मैंने काट कर रखी थी उनके अंदर मसाले को कैसे फिल करना है। यहाँ पर मैंने एक मिर्च ली है और उसके अंदर मसाले को इस तरह फिल कर लिया है। आप भी इसी तरीके से फिल करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है लेकिन ये आ, हो जाएगा इंशाअल्लाह। और आपने इसी तरह इन सब मिर्चों को एक एक करके भरते जाना है मसाले को इन इसके अंदर, और जो कंटेनर मैंने आपको दिखाया था उस कंटेनर के अंदर हम डालते जाएंगे। अगर आप चाटी या मर्तबान का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चूँकि मेरे पास ये दोनों चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं तो मैंने प्लास्टिक कंटेनर ले लिया है। जैसे कि आप अभी देख सकते हैं कि मैंने सारी मिर्चें तैयार कर ली हैं, मसाला अच्छी तरह से फिल कर दिया है और इनको कंटेनर में डाल दिया है। और अब कंटेनर को अच्छे से सील कर देंगे तीन से चार दिन के लिए ताकि ये नरम हो जाए। यहाँ पर मैं दूसरे दिन देख रही हूँ कि मिर्चों ने कितना पानी छोड़ा हुआ है मसाले में रहकर। जैसे कि आप सबको नज़र आ रहा है कि ये मिर्चें काफ़ी हद तक नरम हो गई हैं। मैं रोज़ सुबह उठने के बाद इनको एक दफ़ा हिला देती थी ताकि मसाला सही से मिक्स रहे।
अब यहाँ पर पांचवा दिन है achar को डाले हुए और अब मैं इसकी कंडीशन आपको दिखा देती हूँ कि इसमें जितना भी पानी था वो सारा सूख गया है। आप देख सकते हैं कि इसमें कोई आपको पानी नज़र नहीं आ रहा और ये मिर्चें हैं जो काफ़ी हद तक नरम है। और अब यहाँ पर मैं मिर्चों के हिसाब से सरसों का तेल शामिल कर दूँगी और और तेल को शामिल करने के बाद मैं आपको दिखा भी दूँगी कि मैंने कितना ऑयल इसमें शामिल किया था। मैंने बोतल के इस हिस्से तक तेल को शामिल कर दिया था। तेल शामिल करने के बाद दो दिन के लिए फिर से कंटेनर को सील करके रख दिया था और अब मैं यहाँ पर चम्मच चला रही हूँ जो वो दो दिन के बाद मैंने चलाई है और अब आप देख सकते हैं कि इसका रिज़ल्ट कितना प्यारा आया है। हरी मिर्च का achar बहुत निखरा निखरा और मज़े का लग रहा है। इस स्टेज पर अब ये हमारा achar बिल्कुल रेडी है। तो I hope आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो COMMENT बॉक्स में अपनी राय से आगाह करें। वीडियो को LIKE करें, SHARE करें और चैनल को SUBSCRIBE करना तो बिल्कुल ही मत भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में इंशाअल्लाह मज़ीद सिंपल फ्लेवर्स के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।